Welcome students, आज का हमारा फिफ्थ लेक्चर है और हमने चैप्टर फिफ्थ शुरू किया हुआ है some function of number theory. तो आज हम कर रहे हैं कुछ एग्जांपल्स। सबसे पहला हमारा एग्जांपल है proof that pi d divides n d d plus n by d is equal to n sigma n. अब यहाँ पर आपको पता है कि हमारे पास में sigma एन जो है वो किसके इक्वल होता है। sigma एन हमारे पास क्या होता है, जितने भी डिवाइजर्स होंगे उनका एन, उनका सबका सम होता है, ठीक है। तो हमें क्या प्रूव करना है कि प्रोडक्ट ऑफ इस टाइप के फंक्शंस का प्रोडक्ट जो है वो इक्वल टू आएगा एन sigma एन के इक्वल। सबसे पहले हमारे पास एन एक नंबर है, ठीक है, तो हम ले लेते हैं एन के पॉजिटिव डिवाइजर्स ले लेते हैं। सपोज कर लेते हैं let d one, d two and d r be all positive divisor of n, be all positive divisor of n, positive divisor of n, ठीक है, एन के ये पॉजिटिव डिवाइजर हैं। अब अगर ये पॉजिटिव डिवाइजर है एन के, तो हमारे पास में एन अपॉन डी वन, जैसे कि हमारे पास में क्या आ गया, आ, सिक्स के डिवाइज़र हमने फाइंड आउट कर लिए। सिक्स के डिवाइज़र हमारे पास क्या आएंगे, वन होएगा, टू होएगा, थ्री होएगा, सिक्स होएगा, ठीक है। तो सिक्स को जब हम डिवाइड कर रहे हैं वन से, which is equal to six, six को अगर हम टू से डिवाइड कर रहे हैं तो हमारे पास थ्री आ रहा है। सिक्स को अगर हम थ्री से डिवाइड कर रहे हैं तो टू आ रहा है। सिक्स को अगर सिक्स से डिवाइड कर रहे हैं तो वन आ रहा है। तो यही नंबर्स रिपीट हो रहे हैं अगर हम इनको डिवाइड कर रहे हैं। सो डी, जो n upon all the divisors आएंगे वो भी क्या होंगे, डिवाइजर ही होंगे एन के। Then हमारे पास में क्या आएगा, then n upon d one, n upon d two, ये सारे भी क्या आएंगे, एन अपॉन डी आर, ये n, n upon d r, वो भी क्या होंगे, पॉजिटिव डिवाइजर होंगे n, be all positive divisors of n, ठीक है। अब देखो अगर हम, हम sigma एन हमारे पास क्या होता है, सभी डिवाइजर्स का सम, तो sigma एन क्या हो जाएगा, एक तो इनका सम हो जाएगा और दूसरा क्या है, इसका भी सम होएगा sigma divisor, sigma of n. तो ये क्या हो जाएगा, इन सभी डिवाइजर्स का अगर हम सम करते हैं and so on plus d r, ठीक है, ये भी sigma एन के इक्वल है। अब ये वाले सारे डिवाइजर्स भी किसके हैं, एन के हैं, तो sigma एन किसके इक्वल आएगा, also sigma n is equal to n upon d one plus n upon d two n upon d three and so on plus n upon d r, ठीक है। ये अब हम ये टर्म लेके चलते हैं, इसको हम पी लेट कर लेते हैं कि पी जो है वो हमारे पास में है पाई। पाई मीन्स जैसे समेशन के लिए हम sigma का यूज़ करते हैं, जैसे प्रोडक्ट का जब हम फंक्शन प्रोडक्ट करेंगे तो हम पाई का यूज़ करते हैं। सो पाई डी डिवाइड्स एन, वो सारे नंबर्स जो एन को डिवाइड करते हैं, यानी कि डिवाइजर्स ऑफ एन लिखने हैं हमने यहाँ पे, डी की power D plus N D ठीक है? तो ये हमने लिखना है। अब इसको प्रोडक्ट को अगर हम पाई को ओपन करते हैं, जैसे कि हम समीशन को ओपन करते हैं तो हमारे पास क्या होता है? ए प्लस बी प्लस इस तरीके से फाइनल अब इस प्रोडक्ट को अगर हम ओपन करेंगे तो वो सारे divisor लेने हैं हमने। ये क्या दिया हुआ डी डिवाइड्स एन वो नंबर्स लेने हैं जो एन को डिवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर आ गया D one D one plus N D one into में आ जाएगा D two D two plus N D two and D R ऊपर क्या आ जाए D R plus N by D R ठीक है, ये सारी वैल्यूज़ हमारे पास में आ गई है। अब हम क्या कर रहे हैं, आगे अगर हम पी हमारे पास में क्या ये? ये तो था डी जब डी डिवाइड करता है, यहाँ पे डी क्या लिया? D is a divisor of N अब दूसरे केस में हमारे पास ये तो हम इसके लिए यूज़ कर लिया हमने कि डी एन के divisor ये सारे हैं। बट एन के divisor N upon D one N upon D two N upon D R भी है तो उस केस में अगर हम पी लेते हैं ऑल्सो हमारे पास पी क्या हो जाएगा? P equal to pi of वो सारे नंबर एन अपॉन डी जो है वो डिवाइड करता है एन को, ठीक है ना? एन अपॉन डी जो है वो भी डिवाइड करता है एन को। अब ये वाले divisor के अकॉर्डिंग हम पी की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। So N by D divides N और इसके अंदर हमारे पास में डी की जगह हम नंबर क्या आ जाएगा? एन बाई डी ठीक है? जहाँ जहाँ डी था उसकी जगह हमारे पास क्या आ जाएगा? एन बाई डी तो ये क्या हो जाएगा? इसकी पावर भी क्या हो जाएगी? N by D plus N D की जगह क्या आ जाएगा नीचे? एन बाई डी यानी कि वो ऊपर चला जाएगा एन से एन कैंसिल हो गया so this is equal to pi of N by D divides N और ये क्या हो जाएगा हमारे पास में N by D N by D plus D हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ समझ में आई है? ये हमने क्या किया है? आ, क्योंकि D one D two D R divisor है एन के तो उस केस के अकॉर्डिंग ये कर लिया। यहाँ पे हमने लिख दिया कि वो सारे divisor जो एन को डिवाइड करते हैं डी डिवाइड्स एन उसके अकॉर्डिंग फॉर्म निकाल लिया। बट ये भी क्या है एन के ही divisor है। अब इसके अकॉर्डिंग हमने पी की वैल्यू निकाल ली, यहाँ पे लिख दिया कि N by D divides N तो वो सारे नंबर्स हमने ले लिए। जहाँ जहाँ एन था सॉरी जहाँ जहाँ डी था उसकी जगह हमने क्या यूज़ कर दिया एन बाई डी तो हमारे पास में ये आ गया। अब इसको ओपन कर लेते हैं हम तो हमारे पास में क्या आ जाएगा एन अपॉन डी वन इस पूरे की power N upon D one plus D one फिर प्रोडक्ट में क्या आ जाएगा एन बाई डी टू इस पूरे की power N upon D two plus D two and इसी तरीके से प्रोडक्ट में लास्ट नंबर आ जाएगा एन अपॉन डी आर और ये पावर आ जाएगी N upon D R plus D R ठीक है, ये वैल्यूज आ गई। ये किसके इक्वल आ रही है? पी के इक्वल आ रही है। So this is equal to अब इसको अगर हम अलग अलग ओपन कर लेते हैं तो हमारे पास में क्या होएगा? एन वाली टर्म्स को न्यूमरेटर को ऊपर रख लिया डिनोमिनेटर को नीचे ले लिया। तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास में? एन एन की power D one D two D R भी है और ये प्लस में है, यानी कि प्रोडक्ट में ही आ जाएगी वैल्यूज तो एन की पावर हम क्या ले रहे हैं? एन की पावर हमारे पास आ गई N upon D one plus N upon D two and so on plus N upon D R ये आ गया, ठीक है? और दूसरा हमारे पास जो फ़ंक्शन है वो क्या है? इंटू में एन इसकी पावर क्या है? डी वन तो एन की एन की power D one plus D two and so on plus D R ठीक है, ये वैल्यूज आ गई। नीचे डिनोमिनेटर में भी इसी तरीके की टर्म्स आएगी। नीचे डिनोमिनेटर में हमारे पास में क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा डी वन की power n upon D one plus D one into में डी टू की power n upon D two plus D two and so on D R की power n upon D R plus D R ठीक है, ये जो वैल्यूज़ है वो किसकी इक्वल है? अभी हमने ये वाला निकाला है पार्ट तो यही सारी वैल्यूज आ रही है, ये किसके इक्वल है? पी के। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ कर सकते हैं? P so this is equal to P अब अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास में क्या आ जाएगा? ये पी स्क्वायर हो जाएगा एंड पी स्क्वायर हमारे पास क्या आ जाएगा? N n upon D one n upon D two इन सब का सम जो है वो किसके इक्वल है? sigma एन के। तो ये आ जाएगा sigma ऑफ़ एन और ये भी हमारे पास में D one D two D R जो है वो भी किसके इक्वल है? sigma एन के। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा? एन की पावर sigma एन ठीक है? अब यहाँ पे आ गया P square is equal to n इसको हम लिखते हैं एन टू sigma एन के इक्वल ठीक है? सो टू से टू कैंसिल आउट कर दिया तो हमारे पास में पी क्या आ गया? दोनों से रूट ले लिए तो हमारे पास पी की वैल्यू क्या होगी? एन sigma ऑफ़ एन के इक्वल और पी हमने क्या लिया था? इसको लिया था। तो पी की जगह हम यूज़ कर सकते हैं ये। This implies we can say that pi of d divides n d की power d plus n d is equal to n की पावर sigma एन ठीक है, यही हमने प्रूफ करना था। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन करना है। नेक्स्ट है हमारा prove that the product of two odd prime numbers can not be a perfect square perfect number sorry क्या प्रूफ करना है कि हम प्रोडक्ट ले लेते हैं दो ओड नंबर्स का, कोई भी प्राइम ओड नंबर्स का अगर हम प्रोडक्ट ले लेते हैं तो हमें प्रूफ करना है कि वो प्रोडक्ट जो है can not be a perfect number perfect number नहीं आएगा। परफेक्ट नंबर क्या होता है हमारे पास में कि जो हम divisor निकालते हैं किसी भी नंबर के, उन divisor का सम उस नंबर के इक्वल आ जाए। ठीक है, जैसे कि हम सिक्स के निकाल रहे हैं तो वन टू थ्री सिक्स तो सिक्स को छोड़ के बाकी जो divisor है उनका अगर हम सम करते हैं तो वो सिक्स के इक्वल आया था तो six is a perfect number ठीक है तो ये आता है। और इसकी प्रॉपर्टी हमारे पास क्या होती है परफेक्ट नंबर की, अगर sigma of n is equal to क्या होता है हमारे पास में टू ऑफ़ एन क्योंकि अगर हम इसके अंदर सिक्स भी प्लस करते हैं तो ये हमारे पास में क्या होता है, ये तो सिक्स आ गया एंड ये भी सिक्स आ गया तो ये क्या होता है टू एन के इक्वल आ गया, ठीक है, sigma n is equal to two n, ये प्रॉपर्टी होती है। तो हम इसको कॉन्ट्राडिक्शन से प्रूफ करेंगे, लेट कर लेते हैं कि एन जो है वो प्रोडक्ट है दो ओड प्राइम नंबर्स का, ठीक है? तो n is equal to P Q ले लिया। अब यहाँ पर पी एंड क्यू जो है वो हमारे पास में क्या है? आर ओड प्राइम नंबर्स, ठीक है, ये हमने ले लिया। अब हमें प्रूफ क्या करना है कि this is not a perfect square, n is not a perfect sorry perfect number, n is not a perfect number हमने, तो इसको हम कॉन्ट्राडिक्शन से प्रूफ कर लेते हैं। अगर सपोज कर लेते हैं, if possible if possible suppose that कि f n is a perfect number, suppose n is a परफेक्ट नंबर, ठीक है। एन हम क्या ले लिया, परफेक्ट नंबर ले लिया, तो एन परफेक्ट नंबर है तो इस कंडीशन को होल्ड करेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि sigma एन जो है वो किसके इक्वल है, टू एन के। अब एन किसके इक्वल है, पी इंटू क्यू के। तो यहाँ पर हम वैल्यूज़ लगा देंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास में sigma of P Q is equal to two of P Q, ठीक है, इसकी वैल्यू आ गई। नाउ, ये आ जाएगा हमारे पास में sigma, इसको हम अलग अलग कर सकते हैं, sigma पी इंटू में sigma Q which is equal to two P Q. अब sigma पी की वैल्यू सभी को पता है क्या होती है, पी प्लस वन, हमने लास्ट थ्योरम करी थी। sigma क्यू क्या हो जाएगा, Q plus one which is equal to two P Q. इसको ओपन कर देते हैं हम, यहाँ से हमारे पास क्या आ जाए, P Q plus P plus Q plus one, इसको भी इधर ले आए, minus two P Q is equal to आ गया वैल्यू ज़ीरो, ठीक है। अब ये वैल्यू हमारे पास में क्या आ जाएगी, ये सारी वैल्यूज़ हमारे पास में आ जाएगी P plus Q plus one minus P Q is equal to zero, ठीक है। आ, इन, इसमें से माइनस अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी, P Q minus P minus Q plus, uh, minus one is equal to zero, ठीक है। अब हम इन दोनों इक्वेशंस में टू ऐड करते हैं दोनों साइड में, ताकि हम इसको प्रूव कर सकें इजीली। तो दोनों साइड में टू ऐड कर दें अगर हम, तो ये हमारे पास क्या आ जाए, P Q minus P minus Q, इसमें भी टू ऐड कर दिया और सामने भी टू ऐड कर दिया, तो ये आ जाएगी इक्वेशन में प्लस वन आ जाएगा which is equal to two, ठीक है। इसमें, आ, इसको हम फैक्टर्स बना लेते हैं, तो अगर पी कॉमन निकाल रहे हैं तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, पी कॉमन निकाल लिया तो ये आ जाएगा क्यू माइनस वन, एंड यहाँ से माइनस वन कॉमन निकाल लिया तो हमारे पास आ जाएगा Q minus one which is equal to two. So P minus one and Q minus one is equal to two, ठीक है। तो P minus one and Q minus one two के इक्वल है। टू को हम किस फॉर्म में लिखते हैं, टू के दो ही फैक्टर होते हैं वन एंड टू, तो इसमें से एक नंबर वन आएगा और एक नंबर टू आएगा, कोई भी नंबर वन या टू आ सकता है। तो हम अलग अलग केस ले लेते हैं, या तो पी माइनस वन टू के इक्वल है, ठीक है, और क्यू माइनस वन जो है वो किसके इक्वल आएगा, वन के। दूसरी कंडीशन हमारे पास में क्या हो सकती है कि P minus one two, one के इक्वल है एंड क्यू माइनस वन जो है वो टू के इक्वल है, ठीक है। अब इसे अगर हम सॉल्व करते हैं इस कंडीशन को, P minus one is equal to two है, तो यहाँ से हमारे पास पी की वैल्यू क्या आ गई थ्री, और यहाँ से क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी टू आ जाएगी। इसी तरीके से इसके अंदर पी की वैल्यू क्या आ जाएगी टू एंड क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री, ठीक है। तो ये वैल्यूज आ रही है, बट हम क्या लेके चल रहे हैं, P and Q are the odd primes. S इन दोनों ही केसेस में ऐसा नहीं आ रहा है, इसके अंदर ये ओड प्राइम है तो ये इवन नंबर आ रहा है, ये ओड प्राइम है तो ये इवन नंबर आ रहा है। So this is a contradiction because, uh, we have given कि P and Q are the odd prime number. So our, uh, <clears throat> ये क्या हो गया, कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, this is a contradiction.
Contradiction. So our supposition was wrong. जो हमने सपोज किया था, सपोज क्या किया था हमने, n is a perfect number, which is wrong. So hence we say that n is not a perfect number. ठीक है, n is या n cannot be a perfect number. Okay, next हमारा एक्सरसाइज का सम है सिक्स सम, जिसमें हमें प्रूफ करना है कि show that D N is equal to two if and only if n is a prime. ठीक है, अगर डी एन टू के इक्वल है, यानी कि number of divisor of n जो है वो टू है, तो हमें प्रूफ करना है कि एन इज़ अ प्राइम। दोनों ही केस प्रूफ करना है। तो सबसे पहले हमने लेट कर लिया, फर्स्टली हम लेट कर लेते हैं कि डी एन जो है वो हमारे पास में क्या है, टू। ठीक है, और अब हमें प्रूफ क्या करना है, n is a prime number. To prove that, to prove that n is prime. ठीक है, हमें प्रूफ करना है अब एन इज़ अ प्राइम, ये हम लेके चल रहे हैं। अब देखो, अगर हम एन को वन ले लेते हैं, if n is equal to one, n one ले लेते हैं तो हमारे पास में वन के, जो divisor होंगे वो क्या आएगा, एक ही divisor आएगा, तो डी इसका divisor क्या आएगा, वन, बट यहाँ पर टू है, so which is a contradiction. That means कि एन जो है वो हमारे पास क्या आएगा, ग्रेटर देन वन आएगा। ठीक है ना, this is, ये हमारे पास क्या कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, क्योंकि डी एन टू के इक्वल है, तो this is not true, so n is greater than one. अब n is greater than one, इसको भी हम कॉन्ट्राडिक्शन से प्रूव कर लेते हैं। Let us suppose that n is greater than one but n is not a prime number. ठीक है, let us suppose that, हमने सपोज कर लिया कि n, n हम क्या ले रहे हैं, ग्रेटर देन वन, एंड ये सपोज कर लेते हैं कि n is not a prime number, not prime. ठीक है, ये हमने सपोज कर लिया कि n जो है वो प्राइम नहीं है, but n greater than one तो यहाँ पे है ही। अब n अगर प्राइम नंबर नहीं है तो हमारे पास में n क्या होएगा, अगर हम सबसे छोटे छोटा प्राइम नंबर, uh, मतलब कि हमारे पास प्राइम नंबर एन वन से बड़ा है, इसका मतलब टू और थ्री तो हो नहीं सकता, क्योंकि हमने एन को क्या लिया, प्राइम लिया है। तो टू और थ्री के बाद का कोई नंबर अगर हम ले रहे हैं जो प्राइम नहीं है तो हम फोर लेंगे। ठीक है ना, तो यानी कि, अ, यहाँ पे एक बार हम थोड़ा सा रफली डिस्कस कर लेते हैं। एन हमने क्या लिया, is not a prime number, तो सबसे छोटे वाले दोनों प्राइम नंबर्स को छोड़कर एक कंपोजिट नंबर अगर हम फोर ले रहे हैं, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर फोर ले रहे हैं, सो हमारे पास में क्या आएगा कि, अ, जो फोर आ रहा है ठीक है, यहाँ पे आ, इस फोर को डिवाइड करेगा two two divides four two divides four ये एन हमने लिया है फोर। अब देखो वन से ग्रेटर देन है इस तरीके से और टू जो है वो इसके बीच में बिलोंग कर रहे हैं, तो टू हमारा कोई ना कोई इनके बीच में कोई ना कोई ऐसा नंबर होएगा जो इस नंबर को डिवाइड करेगा। जैसे कि अगर हम फोर ले रहे हैं एन को एक कंपोजिट नंबर, क्योंकि एन को नॉट प्राइम हमने लिख दिया कि n is not a prime, so n composite number है, तो फोर और वन के बीच में कोई ना कोई ऐसा नंबर होएगा जो फोर को डिवाइड करेगा, तो वो हमारा नंबर टू होएगा। अगर हम सिक्स नेक्स्ट कंपोजिट नंबर ले रहे हैं तो वो हमारे पास सिक्स आएगा, तो सिक्स की वन और सिक्स के बीच में भी ये दो नंबर होंगे जो उनको डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो यही मैं कहना चाहती हूँ कि अगर एन प्राइम नहीं है then there exist an integer k, ठीक है, के हम एक इंटीजर ले लिया जो कि वन और एन के बीच में बिलोंग करेगा, और कंडीशन हमारे पास क्या है, सच that के जो है वो डिवाइड भी करेगा इनको, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि एन के यहाँ पर कितने divisor होंगे, एन के हमारे पास में तीन divisor होंगे, ठीक है। This implies N has कम से कम, n has at least three different divisor, positive divisor, three different positive divisor. कौन कौन से divisor होंगे, एक तो वन ही होएगा, ठीक है, एक के होएगा और एक एन होएगा, तो ये तीन divisor तो होंगे होंगे। इसका मतलब डी एन जो है वो हमारे पास क्या आ गया, थ्री के इक्वल आ गया, तीनों तीन divisor हो गए ना एन के, तो एन अगर प्राइम नहीं है तो डी एन क्या आ गया थ्री, बट हमें क्या गिवन है, d n is equal to so two दिया हुआ है, so this is a contradiction, that means our supposition is wrong. Suppose क्या किया था, n is not prime is wrong, that hence क्या आ गया, n must be a prime number, must be a prime number, n एक प्राइम नंबर है, ठीक है। अब हम कर लेते हैं कन्वर्सली पार्ट। कन्वर्सली पार्ट में हम क्या ले लेते हैं, एन को प्राइम ले लेते हैं, let n be a prime, n हमारे पास में एक प्राइम नंबर है और हमें प्रूफ क्या करना है कि d of n is equal to two. To prove that, proof क्या करना है, divisor ऑफ एन कितने होंगे, दो होंगे, ये प्रूफ करना है, ठीक है। एन अगर प्राइम नंबर है तो ये तो ऑलरेडी हमें पता ही है कि अगर एन प्राइम नंबर है तो प्राइम नंबर के दो ही दो ही divisor होते हैं, वन एंड इटसेल्फ, ठीक है। तो वहाँ से कंडीशंस तो हमारी प्रूफ ही हो जाएगी। Then हम इसको हम किस तरीके से लिखेंगे, then n is a prime, then N has only two divisor only two divisor कौन से दो divisor होते हैं हमारे पास में? वन एंड इटसेल्फ ये दो divisor होंगे। तो डी एन किसके इक्वल आ जाएगा? divisor कितने? टू तो D N is equal to two so our condition is true अगर एन प्राइम है तो D N is equal to two so ये दोनों ही केसेस हमने डिस्कस कर लिए कि अगर डी एन टू के इक्वल है if and only if N is a prime ठीक है? ये हमारा एक्सरसाइज का सिक्स सम था। नेक्स्ट हमारा एक्सरसाइज का एट्थ एट्थ सम है, क्या है? If F N is equal to N square plus two and N is equal to six F N क्या है? एन स्क्वायर प्लस टू है एंड एफ एन हमारे पास में सिक्स है। Then show that summation F D D divide six यानी कि हमने एफ डी के अंदर डी के अंदर कौन से नंबर्स लेने का सम आ, कौन से नंबर का सम करना है हमने? जहाँ पर डी डिवाइड करता है सिक्स को यानी कि सिक्स के डिवाइजर्स हमने इसके अंदर लेने हैं which is equal to summation F six upon D D divide six ठीक है? तो सबसे पहले तो हम क्या कर लेते हैं सिक्स क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ डी डिवाइड सिक्स और एन हमारे पास में सिक्स दिया हुआ है तो सिक्स के डिवाइजर्स हम फाइंड आउट कर लेते हैं। Now divisor of six कौन कौन से divisor होंगे सिक्स के? वन टू थ्री सिक्स ठीक है, ये divisor है सिक्स की। अब डी डिवाइड सिक्स तो डी हमारे पास में क्या क्या आ गया? वन आ गया टू आ गया थ्री आ गया और सिक्स आ गया, ठीक है। डी हमारे पास one two three and six आ गया। उसके बाद हमें निकालना है सिक्स अपॉन डी की वैल्यू तो सिक्स अपॉन डी की वैल्यू हमारे पास में क्या आ जाएगी? यहाँ पे हम कर देंगे डी ये है ना तो सिक्स अपॉन डी किसकी इक्वल आ जाएगा? सिक्स अपॉन वन सिक्स हो जाएगा, सिक्स अपॉन टू थ्री हो जाएगा, सिक्स अपॉन थ्री डी की वैल्यू लगा रहे हैं नीचे एक एक करके टू हो जाएगा and six upon six one आ जाएंगे। तो डी की वैल्यू ये आ गई एंड सिक्स अपॉन डी की वैल्यू ये आ गई। अब इसकी वैल्यूज निकाल लेते हैं। ये क्या दिया हुआ समीशन एफ डी और कौन से नंबर लेने हैं? जो सिक्स को डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। डी डिवाइड सिक्स का मतलब हमने डी के अंदर वही नंबर्स लेने हैं समीशन के अंदर जो सिक्स को डिवाइड कर रहे हैं। और साथ में हमें क्या दिया हुआ है? एफ एन जो है वो दिया हुआ है एन स्क्वायर प्लस टू के बराबर, इसका भी यूज़ करेंगे। तो हमारे पास में ये क्या आ जाएगा? एफ डी क्या है? एन स्क्वायर प्लस वन, तो ये आ जाएगा हमारे पास में एन स्क्वायर। सबसे पहला नंबर लेना है जो डी डिवाइड करता है सिक्स को, वो है हमारे पास में फर्स्ट divisor. तो एन की जगह first divisor plus two and plus next आ जाएगा two square plus two, next आ जाएगा three square plus two and next आ जाएगा सिक्स स्क्वायर प्लस टू। ये वैल्यूज़ आ गई। अब इस वैल्यूज़ को निकाल लेते हैं तो ये आ जाएगा वन और थ्री प्लस चार और पाँच छः, नौ दो ग्यारह, छत्तीस दो अड़तीस, ये आ गया हमारे पास में, ठीक है। ये कितना आ जाएगा? आठ नौ और ये आ जाएगा नौ और छः।
टोटल आ गया हमारे पास में आठ और एक पाँच, अठावन, ठीक है, ये फिफ्टी एट आ गई वैल्यूज़। अब हम किसकी वैल्यू निकाल लेते हैं, इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं। इसकी वैल्यू हमारे पास में क्या आ जाएगी, हम निकाल लेते हैं। आ, देखो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, समीशन वो वाले number D divide six F of six upon D. अब यहाँ पर फॉर्मूला तो सेम यही लगाना है, बट सिक्स अपॉन डी में कौन से नंबर आ रहे थे, ये वाले आ रहे थे, तो इसके अंदर हमारे पास में divisor कौन से आ जाएंगे, सिक्स का square plus one and plus three का square plus one and plus two का स्क्वायर, सॉरी टू आ जाएगा, ये टू है यहाँ पे, ये टू आ जाए, टू का square plus two and plus same value आ रही है वन का स्क्वायर प्लस टू, तो ये हमारे पास आ गया थर्टी एट, ये इलेवन, ये आ गया चार दो छः और ये आ गया तीन, ठीक है। तो ये सेम ही वैल्यूज आ गई, that means this is equal to fifty two. तो दोनों वैल्यू सेम आ गई, then we say that summation F D is equal to summation six upon D where D divide six, ठीक है। तो ये हमारा सिक्स्थ था, एट्थ सम था एक्सरसाइज का। इसके अलावा अगर कोई और प्रॉब्लम है then you can send me. Thank you.